खबर शामली जनपत से है जहां कनफेक्षनरी होलसेल की दुकान और गोदाम में अचानक आग लग गई आग इतनी भीशन थी कि कुछ हे मिंटों में लाखों का सामान जल कर राख हो गया मोके पर पहुचे दमकल विभाग के अधिकारियों ने कई घंटों की कड़ी मशकत के बाद आग पर काबू पाया आग लगने का कारण सोल्ट सरकिट माना जा रहा है दरसल पूरा मामला सदर कोतवाली छेतर के कबाड़ी बाजार का है जहां जैन मोहला निवासी बबलू पुत्र रामलाल की कनफेक्षनरी की होलसेल की दुकान है और दुकान के उपर गोदाम है जिसमें खंबे के विधुततारों की चिंगारी से आग लग गई आग की सूचना मिलते ही आसपास के लोगों का जमावडा लग गया और आननफानन में इसकी सूचना इस्थानिय पुलिस और दमकल विभाग को दी गई सूचना मिलने के बाद पुलिस और दमकल विभाग की गाड़ी मौके पर पहुची और आग बुझाने में जुट गई कई घंटों की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया वही दुकान में रखा लाखों का सामान जल कर राख हो गया वही पुलिस अधिकारी ने बताया कि सूचना मिलते ही दमकल की गाड़िया मोके पर पहुची और दमकल अधिकारिय दुआरा आग पर काबू पालिया गया है इसमें जैसी फायर स्टेशन में सूचना मिली कि किसी कनफेक्शनरी की दुकान में आग है पर चौक के आसपास तुरन क्योंकि प्रोटोकॉल ऐसा पहले छूती गाड़ी निकाली जाती वाटरमिस्ट वहिकल है जब वाटरमिस्ट वहिकल यहां पर आया थो उन्होंने बताया कि और भी गाड़ी के आवशक्ता है तो बड़ी गाड़ी वहां से शामली से निकाल दी क्योंकि बड़ी गाड़ी जो उसमें काफी पानी प्रियाप्त है कोई ऐसी दिक्कत नहीं है स्थिति पूरी सामान ने है लेकिन फिर भी स्टेंडबाइ मोड के लिए एक गाड़ी कहराना से और बुला ली गई है बाकी अभी स्थिति नियंत्रण में दिखती है को इसा सब पानी निया नियानी है याप ने पानी घाड़ी तो है गाड़ी है लेकिन गाड़ी कि एक यह कंस्टन रहता है कैपैसिटी 5000 लीटर से लिमिटेट केपैसिटी उतिया नवानी कितना बढ़ता तो भी कुछ कहने सकते हो तो जांच का विश्व बार पुरा बुझ जाये उसक किसे लिए कितने लोग लगे हैं इसमें हमारे करीब आठ दसमें भेकरी करी जो पहले पहले छोटे वाले वहिकल पर हैं जूसरे फाइटेंडर पर हैं जो